नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी संस्कृत प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहां पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
प्यारे साथियों, कल हम बात कर चुके हैं 25 प्रश्नों की। वर्णमाला टॉपिक का पहला टेस्ट, दूसरा टेस्ट हो चुका है, उसके बाद तीसरा टेस्ट आज उसी का तीसरा भाग मैं लेकर आया हूं। और कल 210 तक अधिकतम लोग लाइव आए, मुझे बहुत अच्छा लगा और विश्वास नहीं करेंगे मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं है, बहुत ऊपर तक खुशी गई। और मैं बार बार कह रहा हूं कि 1000 बंदों को लाइव ले आओ, मैं लाइव क्लास लेना स्टार्ट कर दूंगा और 1000 से मैं पूरे 10,000 बच्चे और 1 लाख बच्चे ले आऊंगा, मेरी गारंटी है। बाद में एक बार जो यहां आएगा ना उसके बाद तो हो जाएगा ही नहीं, मुझे पता है, ठीक है। तो 100 से आपने 210 कर दिया, तो मैं कोशिश करता हूं और उम्मीद रखता हूं, अपेक्षा रखता हूं आप लोगों से, सब घर के मेरे सदस्य हैं, आप परिवार के सदस्य हैं, आपसे नहीं कहूंगा तो किससे कहूंगा बताओ मुझे आप। तो मैं आशा रखता हूं कि आज की इस क्लास में आप 500 तक ठोकोगे सीधा और लाइव लेकर आओगे। मुझे विश्वास है कि आप ये काम आराम से कर सकते हैं। 210 लोग जुड़े हैं, एक एक को जोड़ेंगे तो 420 तो वैसे ही हो गए। अब 420 तो क्या है कि अंक ही खराब है, है ना, 420 तो <laughs> उसको हम 520 तक ले जाने की कोशिश करते हैं। बाकी मेरी गारंटी है कि जिस काम को मैं बोला हूं आपको करने के लिए वो मुझ पर छोड़ दो आप। संस्कृत में REET भर्ती परीक्षा के 30 CTET के 30 सवाल मेरी तरफ से हैं, बाकी आप बस देखते रहो, सहयोग करते रहो।
चलो, जैसे मैं प्रश्न लिखूं ना, लाइव का चैट चलता है, मैं भी आपके साथ जुड़ी रहा हूं, तीन से पांच डेली क्लास हो रही है अपनी। उस लाइव चैट में आपको क्या करना है, जैसे ही प्रश्न दिख रहा है ना, सबसे पहले उत्तर लिखा करो धड़ाधड़। पांच सौ लोग लाइव में तो पांच सौ जवाब आने चाहिए। नहीं आ रहा है इसका मतलब आप सीखे नहीं हो, नहीं आ रहा है इसका मतलब आपको आ नहीं रहा। हाँ ठीक है, कुछ लोग नए जुड़े होंगे, उनको शैली का पता नहीं, उनको प्रश्नों की लैंग्वेज का पता नहीं, हो सकता है कि उन्होंने पढ़ाई नहीं हो अब तक, तो उनको इस बात का भी पता नहीं है। तो अब आज से इस क्लास में हर एक क्वेश्चन पर पांच सौ पीछे नीचे कमेंट्स आने चाहिए, धड़ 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 धड़, पागल हो जाए मोबाइल के, ओहो ये क्या चल रहा है, ये क्या चल रहा है। और लोगों को जोड़े आप। मैं कोशिश करता हूं बहुत बहुत बेहतर इसको बनाने की, और और मैं ये भी अपेक्षा रखता हूं कि आप इसको आज पांच सौ बीस तक ठोकेंगे। हम बात कर चुके थे पच्चीसवें प्रश्न तक, जहां तक हम तीनों प्रकार के त्रिमुनि का अध्ययन हम कर चुके थे डिटेल में। हम पाणिनि को भी पढ़ लिए थे, हम कात्यायन को पढ़ लिए थे और हम महाभाष्यकार पतंजलि को पढ़ लिए थे। उसके बाद अपना अंतिम वहां पच्चीसवां सवाल था, प्रथम आह्निक का नाम आपने पस्पशाह्निक पढ़ा, और व्याख्या में मैंने आपसे कहा था कि भैया वो यहां पर कुल मिलाकर के आपके चौरासी आह्निक हैं, चौरासी परीक्षा में नहीं आता है तो फिर आपको आह्निकों की संख्या कितनी बतानी है, पचासी, और दोनों आ जाए तो फिर आप चौरासी को उत्तर मानेंगे भैया जी। दो लाइन मेरी बोलने की इच्छा में बोली जाता हूं। कुछ लोग वास्तव में ऐसा लग रहा है कि वो परिवार का हिस्सा बने हैं, अंतर मन से उन्होंने वास्तव में खूब सहयोग दिया है। जैसे मोहित जी हैं, पूजा जी हैं, केसी चौधरी के नाम से भी हैं, एक मोहम्मद जी नाम है उनका, और भी जो लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, अंजना जी हैं, और भी हैं दो चार लोग जो वास्तव में हमेशा आते हैं, मोहित हैं, तनुष हैं, इसी प्रकार से तो कुछ और भी एक दो नाम है, भूल रहा हूं मैं, कल वापस नाम लूंगा मैं। वो लोग हमेशा इतना प्रयास करते हैं कि इतना शायद मैं भी नहीं कर पाता हूं। मुझे तो कल क्लास में पता चला कि आप लोग दूसरों को भी मोटिवेट करते हैं कि आप जोड़े जोड़े जोड़े, और आप लोग फिर मैसेज भी करते हैं कि मैंने दस को जोड़ा, पंद्रह को जोड़ा। जोड़ो भाई, पानी की बाल्टियां डालो सब पे, उठाओ, बोलो जागो जागो। अभी कौन सी सर्दी के दिन है, गर्मी के दिन है, आनंद की अनुभूति होगी। किसी की टांग पकड़ के खींचो, किसी को उठा के पटको, कैसे भी करो, लेकिन नींद से जगाओ। तीन बजे का टाइम होते ही ऑनलाइन का एकदम वो जाना चाहिए, सारे के सारे लोग हट करके सब यहीं आ जाएं। ऐसा धमाका कर दो, मेरा जो सपना है उसको साकार कर दो, मैं आपके सपनों को पूरा साकार कर दूंगा, ये मेरी गारंटी है। छब्बीसवां सवाल देखो इधर से, लघु सिद्धांत कौमुदी इत्यस्य यानी इसका रचयिता का मतलब रचयिता का नाम, रचनाकार, रचना का जो कार है यानी करने वाला है वो कह माना कौन है। शब्दम करोति शब्दकारः, सूत्रम करोति सूत्रकारः, वार्तिकम करोति वार्तिककारः, भाष्यम करोति भाष्यकारः, रचनाम करोति इति रचनाकार। जो रचना करता है उसको क्या बोलते हैं हम? रचनाकार। तो लघु सिद्धांत कौमुदी के नाम से आपने एक रचना पढ़ी है, पूछा प्रश्न की बताइए उस लघु सिद्धांत नाम की जो रचना है उस रचना का रचनाकार कौन है। याद कीजिए मैंने आपसे कहा था कि पाणिनि ने अष्टाध्यायी लिखी, अष्टाध्यायी में केवल सूत्रों का संग्रह किया, उसके बाद में अर्थ कहां से आया, भट्टोजी दीक्षित आए, और भट्टोजी दीक्षित ने आकर के उनके नीचे क्या लिखी, छोटी छोटी वृत्तियां लिखी, जो अर्थ पढ़ते हो ना वो सारा अर्थ उन्हीं का दिया हुआ है, इसलिए उनको वृत्तिकार कहते हैं। उन्हीं भट्टोजी दीक्षित का एक शिष्य हुआ, और उस शिष्य का नाम बताइए क्या था? वरदराज था। उन्हीं वरदराज जी आचार्य ने, जो आज वास्तव में बड़े मान सम्मान के साथ में क्या कहे जाते हैं, वरदराज कहे जाते हैं। इन वरदराज जी ने, इन वरदराज आचार्य जी ने लघु सिद्धांत कौमुदी के नाम से, देखो नाम ही लिखा लघु, छोटे छोटे सिद्धांत यानी सूत्रों के, कौमुदी का मतलब चंद्रिका, चांदनी होती है चांदनी, ओ मेरी चांदनी, वो इसका अर्थ होता है। तो लघु लघु सिद्धांतों की कौमुदी यानी रचना का नाम लघु सिद्धांत कौमुदी है और इसको लिखने वाले महान आचार्य का नाम वरदराज जी हैं। वरदराज जी ने इसके अलावा कुछ और भी लिखा है। एक तो आपने देखा यहाँ पर इसका नाम क्या है, लघु सिद्धांत कौमुदी। इसके अलावा इन्होंने लिखा है मध्य मध्य सिद्धांत कौमुदी। इसके अलावा इन्होंने लिखा है सार सिद्धांत कौमुदी। ऐसे इन्होंने कौमुदी कौमुदी करके तीन चार रचनाएं लिखी हैं। उत्तर मिल गया आपको। तो लघु सिद्धांत कौमुदी के रचनाकार का नाम क्या है? वरदराज जी हैं। और वरदराज को बड़े प्यार से बताइए हम क्या कहते हैं? वरदराजाचार्य जी कहते हैं। ये तो आपका उत्तर हो गया। लघु सिद्धांत, मध्य सिद्धांत, सार सिद्धांत, ये सिद्धांत इन्होंने लिखे हैं सब। भट्टोजी दीक्षित की जो रचना है वो भट्टोजी दीक्षित क्या है? वरदराज जी के गुरुजी हैं। ये इनके चेले हैं और ये गुरुजी महाराज हैं। और गुरुजी पहले आए, पहले आकर के इन्होंने भी एक रचना लिखी थी जिसका नाम है सिद्धांत कौमुदी। ये थोड़ी कठिन थी। सिद्धांत जो कौमुदी इन्होंने रचना लिखी है जिसके अनुसार बार बार हम आगे पढ़ते हैं कि बताओ संधि के भेद इन्होंने पांच बताए, इन्होंने तीन बताए। बताइए आभ्यंतर प्रयत्नों के भेद इन्होंने पांच बताए, इन्होंने चार बताए। तो ये दो का नाम तो मैं लगातार लेके चल ही रहा हूं आपको। उसका कारण क्या है कि परीक्षा में कई बार इनका नाम दे दे के पूछ लेता है। भट्टोजी दीक्षित ने और भी किताबें लिखी है पर वो यहाँ विशेष हमारे काम की नहीं, इसलिए उन्होंने नाम नहीं लिया है। वररुचि आपके कात्यायन है, ये जो लिखे हैं उसकी चर्चा हम कर ही चुके हैं। पाणिनि जी को तो आप भूल ही नहीं सकते, भूलोगे तो भी कैसे भूलोगे, परीक्षा में अष्टाध्यायी सारा इसी का पढ़ना है। आगे चलो साहब, तो वरदराज आचार्य ने सब लिखा है। छब्बीसवां के बाद सत्ताईसवां प्रश्न है, पहले की व्याख्या में से ही उत्तर मिल गया होगा। प्रश्न को पढ़ो, सिद्धांत कौमुदी इत्यस्य यानी इसके बताइए रचनाकार कौन है। प्रश्न क्या है आपका कि जो सिद्धांत कौमुदी है उसका रचनाकार कौन है। तो पहले की व्याख्या का ही प्रश्न हो गया ना। तो सिद्धांत कौमुदी क्या है? सिद्धांत कौमुदी एक व्याकरण की रचना है। पाणिनि जी के जितने भी सूत्र हैं, लगभग कितने हजार सूत्र थे? चार हजार। इन सभी चार हजार सूत्रों के ऊपर व्याख्या लिखने का काम, वृत्तियां लिखने का काम बताइए कौन से आचार्य ने किया है? भट्टोजी दीक्षित ने किया है। अष्टाध्यायी के चार हजार सूत्रों के ऊपर अष्टाध्यायी में कुछ भी नहीं लिखा था नीचे, इन्होंने भट्टोजी दीक्षित ने आकर के वृत्तियां लिखने का काम किया। और जो वृत्ति को लिखता है इसलिए इनको क्या कहा गया आगे जाकर के? वृत्तिकार कहा गया। तो सूत्रकार पाणिनि है, भाष्यकार पतंजलि है, वार्तिककार या वाक्यकार वररुचि या कात्यायन है, और एक नया कार कौन आ गया आपके लिए? वृत्तिकार। ये कौन है? भट्टोजी दीक्षित। चार हजार सूत्रों पर पूरी सिद्धांत कौमुदी आपने लिखी है, है ना। और इन्हीं के शिष्य कौन थे? वरदराज। और वरदराज ने लघु सिद्धांत कौमुदी लिखी है, वो पूरे सूत्रों पर नहीं है, वो केवल लगभग बारह सौ छिहत्तर सूत्रों के ऊपर लिया। बोले एक बात बताओ, हम जब अंग्रेजी सीखते हैं, अंग्रेजी बोलते हैं, मान लो मैं आ गया, अंग्रेजी समाचार आप लोग सुनते हो ना, तो वहां एक मैडम आती है सूट वूट लगा के और वो हेलो हाय डिस्कम डिस्कम करके वो चली जाती है।
मुझे बताओ कि क्या उसको पूरी अंग्रेजी आती है क्या, पूरी व्याकरण आती है क्या भाई, पूरी अंग्रेजी के शब्द आते हैं क्या? वो कहेगी साहब मुझे तो काम चलाओ भाषा चाहिए, मुझे हजार दो हजार शब्द आते हैं, उनसे मेरा काम चल जाता है। तो इन्होंने भी ये कहा वरदराज जी ने कि एक बात बताओ, क्या पूरी अष्टाध्यायी आना जरूरी है व्याकरण के लिए? क्या संस्कृत भाषा सीखने के लिए पूरी अष्टाध्यायी का ज्ञान होना आवश्यक है? कहा नहीं जी। तो नहीं जी तो फिर काहे पढ़े जी? उन्होंने क्या कर दिया, कट कर दिया मामला, और उन्होंने केवल चार हजार में से बारह सौ छिहत्तर सूत्र लिए और कह दिया देखो इनको सीख लो। इसलिए उसका नाम ही उन्होंने लघु सिद्धांत कौमुदी रखा था। ये काम सरल करने का काम वरदराज जी ने कहा। आज जो संस्कृत पढ़ते हो ना आप सारा संधि समास, वो सब इन्हीं का दिया हुआ है। तो वृत्ति लिखने का काम इन्होंने किया, सरल इसको कर दिया। तो प्रश्न आपका क्या था, सिद्धांत कौमुदी के रचनाकार का नाम बताओ, तो क्या बताओगे? भट्टोज दीक्षित। ठीक है, इन्होंने सिद्धांत कौमुदी लिखी है, पाणिनि के सारे सूत्रों का अर्थ लिया है, इन्होंने वृत्तियां लिखी है, इसलिए इनका नाम वृत्तिकार भी है। हो गया, आ गया जो। देखिए सबसे पहले इसका जवाब कौन देता है, जो सबसे पहले जवाब देगा ना उसको जोरदार इनाम मिलेगी। दे लो। और ये देखिए आपके सामने अट्ठाईसवां प्रश्न आ रहा है, और ये अट्ठाईसवां प्रश्न है, पढ़ो। अष्टाध्यायी ग्रंथ के प्रथम सूत्र का प्रथम जो सूत्र है उसका नाम क्या है? क्या लिखा है भाई? अष्टाध्यायी जो ग्रंथ है उस अष्टाध्यायी ग्रंथ के प्रथम सूत्र का नाम क्या है? आ गया ना उत्तर, इसको तो कोई बता देगा कि इसका तो पहला सूत्र कौन है? ए, ए है। अच्छा ए नहीं है क्या? कौन है तो फिर एक हो जाएगा, है ना भाई? ये बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपका। ये कोई भी नहीं है क्या? मतलब पकड़ लिया आखिरकार, आपको पता चल ही गया कि इसका तो अदेंगुणी उत्तर आएगा। नहीं है क्या भी? कौन है इसका? चलिए हम पढ़े थे कि अष्टाध्यायी का जो सबसे पहला सूत्र है, अष्टाध्यायी नाम की जो रचना है, इस अष्टाध्यायी को याद रखना, जो बोल रहा हूं ध्यान सुनिएगा। जो अष्टाध्यायी किस नाम से भी जानी जाती है, शब्दानुशासनम, जो शब्दों का अनुशासन सिखाती है, ऐसी रचना को जिसको हम क्या बोलते हैं, शब्दानुशासन बोलते हैं। उस शब्दानुशासन यानी कि अष्टाध्यायी, जिसमें लगभग कितने सूत्र हैं, चार हजार सूत्र हैं। और इन चार हजार सूत्रों में जो सबसे पहला नंबर एक जो सूत्र है आपका, यानी प्रथम जो सूत्र है, वो आपका प्रथम सूत्र लिखा गया वृद्धिरादैच। इन चार हजार सूत्रों में तीन हजार नौ सौ बानवे, लगभग तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूत्रों में जो सबसे पहला सूत्र है ना आपका, उस सूत्र का नाम बताइए क्या है, वृद्धिरादैच है। और मेरे प्यारे साथियों, जो सबसे अंतिम सूत्र है, वो जो सबसे अंतिम सूत्र आपका है उसका नाम है ए, ए। <laughs> पाणिनि जी भी कैसे कैसे सूत्र बनाते हैं बताओ आप, क्या लिखे उन्होंने, ए, ए। अब गांव में तो क्या है, जब चिढ़ाते हैं ना किसी को, है ना, जैसे मान लो कोई चोरी कर रहा है और पकड़ में आ गया, जैसे पहले अनाज की बोरियां होती थी गांव में, और अनाज की बोरियों में से एक आध कटोरी आउट ऑफ कवरेज एरिया कर देते थे हम लोग, है ना। ऐसे खुली सरसों रहती थी, खुला गेहूं रहता था, तो भरा उससे और ले जाके बोले बढ़िया जी, हाँ जी, बोले भाई साहब गुड़ दे दो, ऐसा दे दो, पतंग दे दो, वो दे दो, ऐसे छोटे छोटे सामान ले आते थे। तो वहां कोई देख लेता था ना जब करता तो शर्म आ जाती थी हम लोगों को, अरे यार ऐसा क्या कर रहा है। तो वैसे ही पाणिनि जी को पता नहीं कहाँ सूझ गया होगा, तो उन्होंने सूत्र का नाम क्या रखा, अंतिम सूत्र अ, अ। और जो प्रथम सूत्र उसका नाम क्या है, वृद्धिरादेश। अब देखिए वृद्धिरादेश का जो पहला पद है आप देख रहे होंगे, उस वृद्धिरादेश का पहला पद क्या है, शब्द क्या है, वृद्धि। पहला जो शब्द आप देख रहे हो ना, ये प्रश्न आ जाता है कई बार। पहला जो वृद्धि है इसका मतलब होता है बढ़ना, और ये जो शब्द लिखा है ना उन्होंने, वो आपका मंगल के लिए है। किसके लिए है? मंगल अर्थ के लिए है, जिसको हम बोलते हैं मंगलार्थक है। मंगलार्थक का मतलब मंगल गान के लिए है। हम कभी भी कोई बढ़िया कार्यक्रम करते हैं तो हमेशा मंगलाचरण किया जाता है। पुस्तक लिखना कोई छोटा काम नहीं है, ये भी बड़ा, बहुत बड़ा काम है, है ना। उसको लिखना, स्टार्ट करना और बीच में से लेकर अंत तक उसकी बढ़िया समाप्ति हो। पाणिनि जी ये मानते हैं कि मैं भी मंगलाचरण करूंगा। जैसे हम लोग क्या है, संस्कृत साहित्य के बहुत सारे ग्रंथ पढ़ रहे हैं, वहां पर आप देखेंगे अलग अलग ग्रंथों में सबसे पहले मंगलाचरण किया गया है, और उस मंगलाचरण के अंदर कोई ना कोई श्लोक लिखते हैं, देवताओं की स्तुति करते हैं। तीन प्रकार के मंगलाचरण होते हैं। नमस्कार करने का मंगलाचरण एक होता है आपका आशीर्वाद आपकी है भगवान मैं लिख रहा हूं, आशीर्वाद देना पढ़ने वाले को भी मुझको भी। और एक होता है डायरेक्ट कहानी स्टार्ट हो जाती है, जैसे पुरानी फिल्मों में नहीं होता, डिस्कियां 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 चलता रहता है, पीछे एक रिवॉल्वर लेके गाड़ी चू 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 करती जाती है। तो कहानी डायरेक्ट स्टार्ट हो जाना, वस्तु निर्देशात्मक, नमस्कार करना देवी देवता को नमस्कारात्मक, और नमस्कार करके आशीर्वाद की कल्पना भी करना, वो आपका आशीर्वादात्मक है ना। कि रह नहीं ज्यादा इसकी चर्चा मैं करूंगा नहीं। तो वैसे ही पाणिनि ने अष्टाध्यायी लिखा, तो ये भी तो ग्रंथ लिख रहे हैं, एक महान काम कर रहे हैं भाई साहब, तो ये छोटा काम कैसे हो सकता है? तो पाणिनि ने सबसे पहला सूत्र क्या लिया, वृद्धि रादेश। और वृद्धि रादेश का पहला शब्द क्या है, वृद्धि, मतलब बढ़ना। कि प्रभु मैं जो काम करने जा रहा हूं ना, इसमें मैं उत्तरोत्तर क्या हूं, बढ़ता जाऊं बढ़ता जाऊं। इतना बड़े पाणिनि, इतना बड़े पाणिनि कि बढ़ते बढ़ते चार हजार सूत्रों तक चले गए। और जैसे जैसे पाणिनि बढ़ते गए, हमारे जी का जंजाल भी बढ़ता गया, हमारी जो है सांसें फूलती गई। अरे बाप रे, सौ दो सौ सूत्र लिख देते तो क्या पता आप और हम मिलकर के रट रटा के काम चला लेते, लेकिन चार हजार सूत्र लिखे पाणिनि, बताइए आप। चलो आगे बढ़ते हैं। तो पहला सूत्र कौन है, वृद्धि रादेश। वृद्धि का मतलब मंगलार्थक है, बढ़े। अंतिम सूत्र आपका अ, अ है। आगे देखो, ये यणसंधि का सूत्र है, एको यणची अदेंग गुण, गुण संज्ञा बताने वाला सूत्र है कि अ ए ओ, अ ए ओ पढ़ा दिया मैं इसलिए बता रहा हूं। ये जो दोनों है ना, ये तीन जो वर्ण है ना, इनका नाम गुण होता है, ये गुण वर्ण है। और ये जो अ, अ है ना, वो प्रथम सूत्र नहीं है। आदरणीय पाणिनि जी ने लास्ट अष्टाध्यायी का सूत्र क्या रखा, अ, अ रखा है। देखिए कौन पहले बताता है, करूं अगला। अट्ठाईस के बाद में आता है उनतीसवां सवाल। ये देखिए उनतीसवां सवाल देखिए, पूछ ही लिया। अब इसमें तो क्या रहा समझ गए होंगे आप, है ना, क्रम है ना एकदम व्यवस्थित चल रहा है ना सब। अब मुझे बताइए अष्टाध्यायी ग्रंथस्य अंतिमम सूत्रम किम। तो अब इसमें तो मैं चर्चा ही क्या करूंगा, सारी बातें तो मैं आपको बोल ही दिया हूं, सारी बातें आप सुनी गए होंगे। अब आपको भी शर्म आ रही होगी, गुरु जी ये तो आपने बता दिया, अब हम बता के भी कौन सा बड़ा काम कर लेंगे, कोई बात नहीं, फिर भी बताइए इसका क्या हो गया जवाब।
ये लो, यानी पाणिनि की अष्टाध्यायी का जो अंतिम सूत्र है उस अंतिम सूत्र का नाम बताइए क्या हो गया आपका उत्तर? ब ऑप्शन सही हो गया। वृद्धिरादेश फर्स्ट नंबर का सूत्र था। रोरी विसर्ग संधि में आगे रहे पीछे रहे तो आगे वाले रह का लोप हो जाता है। अंतरराष्ट्रीय पूनारमते हरिरंबे शनिरुग्ण गुरुरोदिति गुरुरुष्ट आदि गुण गुण संधि करने का सूत्र है। जब भी पढ़ो ना, ऐसा नहीं कि गुरुजी मां को तो उत्तर मिल गो अब बाकी जा सबको आगे मायने पड़े, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या पता ये कब कहां काम आ जाए, क्या पता ये कब कहां काम आ जाए। तो याद रखिएगा कि रोरी जो सूत्र है वो विसर्ग संधि में आगे भी रह हो पीछे भी रह हो तो पहले वाले रह का लोप करने आता है। और आदगुण जो सूत्र है वो कौन सी संधि करने का सूत्र है भाई? गुण संधि करने का सूत्र है। प्रथम जो सूत्र है वो वृद्धि रादेश और अंतिम सूत्र का नाम क्या है? अ, अ, ये आपकी प्रस्तावना यहां समाप्त होती दिख रही है मुझे। इसके 29 सवालों के बाद क्रम से हम पढ़ते आ रहे हैं संस्कृत भाषा, व्याकरण, त्रिमुनि, और इसके बाद में अब हम आ गए कहां पर, त्रिमुनि की रचनाओं को भी ले लिया मैंने, महाभाष्य को, अष्टाध्यायी को भी। अब हम अगला प्रश्न ले रहे हैं तीसवां, जहां से आपका विधिवत वर्णविचार का टॉपिक प्रारंभ होता है। ठीक है, अब मैं समझता हूं कि एक भी प्रश्न ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें आपका रिप्लाई नहीं आता है। मैं आकर के मोबाइल ले लूंगा और उससे रिप्लाई करना स्टार्ट कर दूंगा, देख लो आप। तो पढ़ाने दो मुझे, आप मेरा काम मैं करता हूं, आप अपना काम करो। बताओ इसका जवाब क्या हो जाएगा। भाषायाः निम्नतमा इकाई उच्यते। भाषा की सबसे जो छोटी इकाई होती है उसको क्या कहा जाता है? खालिस्तान भी दे रखा है। तो देखो भाषा शब्द को हमने पढ़ा कि भास धातु से अच और टा प्रत्यय करने पर भाषा बनता है। निम्न शब्द का मतलब होता है नीचे का, और तम क्या है? तम प्रत्यय का रूप है। ये सुपरलेटिव डिग्री बनाने का काम करता है। मैं पढ़ाऊंगा आपको, जिस भी किसी शब्द से आप तम प्रत्यय लगा देते हो वहां तम बसता है और सुपरलेटिव हो जाता है। निम्नतम सबसे नीचा, उच्चतम सबसे ऊंचा, लघुतम सबसे छोटा, दीर्घतम सबसे बड़ा, ऐसा हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भाषा की निम्नतम इकाई पूछा आपको, तो यहां देखो ऑप्शन में जो दिख रहा है ना उसके हिसाब से उत्तर छांटना आपको। कई लोगों के दिमाग में आ रहा होगा, कमेंट्स करेंगे धड़ाधड़, अरे गुरुजी ध्वनि होता है, अरे गुरुजी अक्षर होता है, ये क्या कर डाला, गजब भाई रामा। शब्द नहीं होता, वाक्य भी नहीं होता, प्रातिपदिक भी नहीं होता। ऑप्शन के हिसाब से आपका उत्तर बताओ क्या हो जाएगा? वर्ण हो जाएगा। यानी पहले तो मैं उत्तर लिख देता हूं, फिर कुछ बातें आपकी मैं कर देता हूं जो आपके दिमाग में। सुनिएगा, हमारी क्या है संस्कृत में आज तक जो प्रश्न आए ना उसमें ऐसा ही मिला है। भाषा की निम्नतम इकाई को हमने वर्ण से ही दर्शाया वहां पर। लेकिन जब आप हिंदी वगैरह की तैयारी आप कर रहे होंगे तो आपके पेट में क्या है, इसका मैं गुदगुदी हो रही होगी, अरे गुरुजी ध्वनि तो लिखा ही नहीं आपने, ये तो प्रश्न ही गलत हो गया।
आओ सही करते हैं आपके प्रश्न को। ये ऑप्शन सही है ना अपनी तरफ से, उत्तर आपका सही हो गया। सुनो, भाषा की जो सबसे निम्नतम इकाई है, यानी जहां तक हम चलते चलते आगे जाकर हमारा हाथ रुक जाए, जिससे आगे जाकर हम इसको और नहीं तोड़ सकते, सुनिएगा ध्यान से, उसको हम भाषा विज्ञान की भाषा में ध्वनि कहते हैं, आवाज कहते हैं। भाषा में आपको पढ़ाता हूं कि भाषा के वास्तव में दो रूप होते हैं, यानी किसी भी भाषा को यदि आप देख रहे हो, चाहे वो दुनिया की कोई सी भी भाषा हो, उसके दो रूप होते हैं। एक रूप आपका होता है मौखिक रूप, और भाषा का जो दूसरा रूप होता है उसका नाम होता है लिखित रूप। तो सारे संसार की जो भाषा है ना, वो दो रूपों में दिखाई देती है, एक उसका मौखिक रूप होता है, एक उसका लिखित रूप होता है। अब जो मौखिक रूप है ना, उसका नाम मौखिक क्यों पड़ा है, उसका कारण है कि जब उसको हम मुख से बोलते हैं तो क्या निकलती है, ध्वनि। और लिखित रूप में क्या होता है कि हम लिपि के माध्यम से उसको उकेरने का काम करते हैं, लिपि के माध्यम से उसको हम छापने का काम करते हैं। तो जो लिपि का संबंध रखने वाले है वो लिखित रूप है, जो ध्वनि आवाज से संबंध रखने वाला वो मौखिक रूप है। और इसी को जाकर हम दो प्रकार से आगे बांट देते हैं कि ध्वनि कहां कहां काम आती है, कहां कहां होती है। तो हमारा जवाब हो जाता है कि एक तो सुनने में आवाज का सहयोग रहता है और एक बोलने में, भाषण या वदन में। ये दो अंग आपके ध्वनि वाले होते हैं, मौखिक में आते हैं। लिखित में लिपि का संबंध होता है, जहां लिखे हुए को आप पढ़ते हैं, पठन का कार्य होता है, और एक आप लिपि के माध्यम से लिखने का काम जिसके द्वारा अभिव्यक्ति करना चाहते हो, लेखन का काम है। तो ये दो फैक्टर्स are किसमें, ध्वनि में यानी मौखिक में है, लेखन और पठन लिपि के माध्यम से लिखित में है। अब मान लो दोनों में से कहा जाए कि दुनिया की जब भाषाएं जन्मी होंगी, पहली बार पैदा हुई होंगी, तो क्या उनका लिखित रूप सामने आया होगा या फिर मौखिक रूप सामने आया होगा? आप लोग यदि थोड़ा बहुत भी एमए स्तर पे या आ, किसी और शास्त्री या जिसको बीए ग्रेजुएशन आप बोलते हो वहां पढ़े होंगे, हिंदी से भी यदि आप रहे हो तो भाषा की उत्पत्ति के सिद्धांत पढ़ते हैं हम। हमारे देश के तो क्या आगे पीछे हम सारी बातें भगवान से जोड़ देते हैं कि भगवान आए थे, उन्होंने भाषा देकर चले गए कि तू बोल लेना और अड़ोस पड़ोस में बांट देना। आ सुबह दूसरे दिन सब लोग उठे होंगे, कहा ओ my God आज भाषा का जन्म हो गया, तू भी बोल ले, मैं भी बोला, सब बोला। कौन बोला? सब बोला। किसने दिया? बोले भगवान ने दिया। तो इसको तो बोलते हैं देवीय सिद्धांत, ईश्वर का सिद्धांत। लेकिन पाश्चात्य लोग नहीं मानते, वो हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। उन्होंने कहा कि भाषा सबसे पहले क्या हुआ, संकेतों से निकली, आवाजें होती थी, चिड़िया चु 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 कर रही थी और किसी धातु पर दम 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 दम, रणन यानी धातु में कंपन की आवाज आ रही थी। जब हम जोर लगाते कपड़े तो उम धा उम धा, जोर लगा के हिस्सा, जोर लगा के हिस्सा, ऐसे पता नहीं कितने विचित्र आवाजें आती रहती है। उन सब आवाजों को सिस्टम तरीके से धीरे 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 हमने संकेत दे दिया है ना, हट, बट, हम्म, हम्म, ऐसा हम नहीं करते क्या? ये सब क्या है, साउंड्स हैं। और उस साउंड से धीरे धीरे क्या हुआ, विस्तृत रूप लिया और धीरे धीरे हमने संकेत बना लिए, का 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 का, ये क्या का संकेत बना लिया। पहले क्या की आवाज आई थी, अब आवाज को तो मैं कैसे लिखूं, ले उस आवाज का फिर रूप दूसरा ये ऐसे लिखने करके इसको सिंबल को फिक्स कर दिया कि इसको इस आवाज को ऐसे दिखाया जाए। तो याद रखिएगा दुनिया की जितनी भी भाषाएं आई है ना, वो पहले किस रूप में आई, मौखिक रूप में। फिर हमने उसको स्थायित्व के लिए क्या बना दिया? लिखित रूप बना दिया। तो भाषा की जो सबसे निम्नतम इकाई है जिसको हम भाषा कहते हैं वो वास्तव मौखिक है, और उस मौखिक भाषा की सबसे निम्नतम इकाई जिसका नाम ध्वनि होता है। तो इस प्रश्न में यदि मान लीजिए ऑप्शन में ध्वनि डला होता तो आपकी पहली प्रायोरिटी क्या हो जाती? ध्वनि। और मेरे प्यारे साथियों, इसी ध्वनि का दूसरा नाम होता है अक्षर, और उसी को हम लिखित रूप में क्या कहते हैं? वर्ण। यदि आवाज है, सुनना मेरी बात को ध्यान से, यहां देखिए, यहां लिख देता हूं मैं, यदि आवाज मात्र हो रही है तब तो वो अक्षर है। यदि आपने उसको लिपि का सहारा लेकर लिख दिया तो वो फिर आपका वर्ण है। यही पढ़ाया मैंने आपको, यही सीखे होंगे आप, दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाइए आप यही पढ़ोगे आप। तो आवाज क्या है? ध्वनि है, वो अक्षर है। लिख करके बताया तो फिर वो वर्ण है। अब वही बोल रहे हैं आप, वही लिख रहे हैं, जैसे का यहां बोला तो भी क, आवाज किसकी आई? क की, और लिख भी रहा हूं तो भी क, ये लिखा हुआ है ना, ये वर्ण है। और ये जो मैं बोलूं बोलूं, अब बोलेगा तो कौन सा दिखेगा हमको? बाबाजी संत महात्मा तो है नहीं जो दिख जाएगा, ठीक है। अब यदि मान लीजिए ये तीनों ऑप्शन में आ जाते हैं आपके, तो सबसे पहले प्राथमिकता जिस उत्तर की रहती है आप लोगों की वो क्या होता है? ध्वनि। यदि ध्वनि ना हो तो अक्षर, और तीसरे नंबर पे क्या रहता है? वर्ण। मैं फिर दोहरा रहा हूं कि संस्कृत में ऐसा कभी मिलेगा नहीं आपको, तीनों में से एक ही मिलेगा आपको। अब तक के जितने भी CTET या किसी भी एग्जाम में हिंदी की चाहे एमए की एग्जाम हो, शास्त्री लेवल के या बीए लेवल के एग्जाम होते हैं, या किसी भी कंपटीशन में हिंदी का प्रश्न कभी आया होगा, ठीक है। तो प्रश्न का उत्तर हो गया, भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है, वर्ण नहीं होता तो ध्वनि को पकड़ दे, ध्वनि नहीं होता अक्षर होता। सबसे पहले ध्वनि, फिर अक्षर, फिर वर्ण। आगे बढ़ो भैया जी, देखते हैं कि सबसे पहले कौन बढ़ाता है। और शेयर करो भाई वीडियो को, मैं देख रहा हूं यहां बैठे बैठा खड़ा खड़ा सब दिख रहा है मुझे, कौन शेयर कर रहा है कौन नहीं कर रहा। बढ़ाओ इसको, पांच सौ हजार तक लेके जाओ, हजार आते लाइव आ जाऊंगा मैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, सबसे पहले जवाब कौन देता है? प्रश्न है आपका तीस के बाद इकतीसवां, पूछा है वर्ण से कति भेदा, वर्ण के कितने भेद हैं? <clears throat> बताओ। दो, तीन, चार, नौ। पढ़ा है ना आपने? पहले तो उत्तर पर टिक कर लूं, वर्ण के कितने प्रकार हैं? <clears throat> तो वर्ण के आपके प्रकार होते हैं कितने? दो। यानी वर्ण कितने प्रकार का पढ़ा गया? हिंदी पढ़ो चाहे संस्कृत पढ़ो, वहां दो ही प्रकार पढ़े गए। यानी वर्ण के कितने प्रकार बताए गए प्यारे सापतियों? दो। जो स्वतंत्र है उच्चारण में वो एक प्रकार है, और जो स्वतंत्र नहीं है, निर्भर है, किसी के ऊपर आश्रित है, पराधीन है, वो आपका कोई दूसरा प्रकार होता है। जो स्वतंत्र होता है उसको हम बोलते हैं राजा जी, कौन? स्वर। और जो पराधीन होता है वो किसके, कौन है? वो व्यंजन है। अब बताइए, दो ही चीजें संसार में मान लो, एक राजा जी स्वर है, एक व्यंजन प्रजा है आश्रित है, एक अपने आप में स्वतंत्र है, एक दूसरे के आश्रित है। तो अब दो ही आदमी रहेंगे तो एक दूसरे की सहायता कौन करेगा? वही तो करेगा ना। तो जब व्यंजन दूसरे के अधीन है, इसका मतलब आश्रित है, तो कहते हैं कि जिसका स्वतंत्र उच्चारण होता है वो तो स्वर है, और जिसके उच्चारण को स्वतंत्र आप नहीं कर सकते वो कौन है? व्यंजन है। बोला किसकी सहायता से? अब इसके पास तो इसका पड़ोसी स्वर ही है। हमारे गांव में क्या होता है, कई बार हम लोग किसी चीज के लिए अटक जाते हैं तो वहां दूसरे की हेल्प लेते हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, अपने पड़ोसी के पास जाते हैं, लो दादी एक कटोरी दाल दे दे, ले दादी एक कटोरी चीनी भी मांग लाते हैं। हम तो कई बार तेल भी लेते हैं, नमक भी लेते हैं, और कई बार तो हम चूल्हे की आग भी शेयर कर लेते हैं, दादी हाँ चूल्हा की आग दे दे।
देखिए, और उसमें भी फिर चोरी करते हैं, इतनी सारी भर के ले आएंगे जैसे पता नहीं आग इतनी इतनी कि इसका अलावा मिलेगी नहीं आपको। तो वह वर्ण के कितने प्रकार है? दो प्रकार है, ऐसा प्रश्न आपसे आ सकता है। एक का नाम स्वतंत्र जो है स्वर और एक पराधीन है स्वर के ऊपर आश्रित, उसका नाम क्या है? व्यंजन। बत्तीसवां प्रश्न है, बहुत ही लकी ड्रॉ है, दो करोड़ का सवाल है। देखो मैं इसलिए व्याख्या में बोला नहीं ज्यादा, मुझे पता था आगे प्रश्न है। लिखा है स्वतो राजन्ते इति कह, ये परिभाषा है 2011 के टेट का सवाल था मेरे सामने पहला। ये कहते हैं कि स्वतो यानी स्वतः अपने आप से, है ना, राजते का मतलब विराजमान रहता है, जिसको हम सीधी भाषा में कहें आपकी भाषा में, तो जिसका स्वतः उच्चारण संभव होता है, ऐसा जो वर्ण होता है, बताइए उस स्वतंत्र रूप से उच्चारित होने वाले वर्ण का नाम क्या होता है? स्वर होता है। <clears throat> उत्तर मिल गया आपको, कौन है आपका उत्तर? स्वर। ये लीजिए, तो इसका उत्तर तो क्या हो गया भाई साहब? स्वर, कि जो अपने आप से उच्चारित रहता है, स्वतः यानी अपने आप से राजते यानी विराजमान रहता है, जिसको कोई जरूरत नहीं है, ये राजा जी हैं और राजा को भी जरूरत नहीं होती, तो ये कौन है? स्वर है। जो अपने आप से स्वतंत्र उच्चारित नहीं होता है, पराधीन होता है, जो व्यंजन के बिना जिसका उच्चारण नहीं होता है, वो क्या कहलाता है? व्यंजन कहलाता है। अनुस्वार, नाम से ही पता चल रहा है कि जो स्वर को साथ लेकर आती है वो अनुस्वार है, ये भी दूसरे के अधीन रहती है, स्वर के अधीन रहती है, और जो स्वर को साथ लेकर आती है दो बिंदुओं के रूप में, वो आपकी विसर्ग होती है। इनकी चर्चा आगे करें क्योंकि आगे विस्तार से दिया है। प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? स्वतो राजते इति स्वरः, उसको हम स्वर कहते हैं। चलिए पूछा साहब, ठीक है, हम समझ गए कि जिसका स्वतंत्र उच्चारण होता है ना वो स्वर होता है। तो फिर एक बात बताओ, तीन प्रश्न आएंगे यहाँ और ध्यान से देखिएगा तीनों को। संस्कृत भाषा में स्वर है, संस्कृत में स्वर है, यदि प्रश्न मान लो ऐसा नहीं होता आपका, और प्रश्न यह भी हो सकता था कि बताइए संस्कृत में स्वर कितने हैं, संस्कृत में स्वर बताओ कितने हैं, और इसी लैंग्वेज में दूसरा आपका शब्द लिखा है या प्रश्न मैंने बना के दिया आपको कि संस्कृत भाषा में स्वर कितने, तो बात तो एक ही है ना रवि भाई, आपने संस्कृत भाषा पूछी, संस्कृत पूछी तो भी उसका एक ही मतलब है। यदि इस प्रकार के दो प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं मेरे प्यारे साथियों, तो इन दोनों ही प्रश्नों का एक ही उत्तर होगा। संस्कृत में स्वर का मतलब अच पकड़ना, अच एक प्रत्याहार है, पाणिनि सूत्रों में पढ़ा गया है, तो जो पाणिनि सूत्रों में पढ़ा गया स्वर है ना वही आप पकड़ेंगे, इसका उत्तर हो जाएगा आपका नो। हो गया ना? <clears throat> लो ये आपका उत्तर हो जाएगा, कहां गया वो नौ ये रहा भाई साहब, ये तो तेरह है, तो ये आपका उत्तर क्या हो गया? स हो गया। अब मेरी बात सुनिएगा, कई के लोगों के दिमाग में तेरह भी आ रहा होगा, कई लोगों के दिमाग इक्कीस से बाईस भी आ रहा होगा, तो कैसे तेरह होगा, कब उत्तर इक्कीस बाईस होगा? प्रश्न बदलने पर, प्रश्न की भाषा बदलने पर ही उत्तर बदल जाता है। दुनिया के ऐसे बहुत कम प्रश्न हैं वस्तुनिष्ठ टाइप के जिनके फिक्स उत्तर होते हैं। यदि हम चाहे उच्चारण स्थान की परिभाषा पढ़ रहे हो, उच्चारण स्थान कितने हैं, प्रश्न की भाषा बदलते जाओ, सब बदल जाएगा अपने आप ही। ऐसा यहाँ है, ठीक है। अब वो कौन कौन है तो आगे सारा कुछ आया है, ह्रस्व स्वर कितने हैं, मूल स्वर कितने हैं, फिर भी जैसे आपके पांच में आता है ए, ओ, रे और लरी, चार बड़े आदमी हैं, बड़े लोग हैं, इनकी चर्चा आगे की गई है। कौन कौन है वो आपके ए, ओ, आई और औ। पांच और चार को जोड़ लो, कितने हो गए? ग्यारह हो गए।
अच्छा ग्यारह नहीं होते क्या? नौ होते हैं क्या? तो नौ हो गए। पांच तो आपके मूल स्वर हैं, ह्रस्व स्वर हैं, एक मात्रा वाले, ये दो मात्रा वाले आपके दो मात्रा के स्वर हैं, दीर्घ स्वर है, संयुक्त स्वर है, संधि अक्षर है, संयुक्त है ना। इस प्रकार से इनको पढ़ेंगे हम आगे। तो कितने हैं संस्कृत भाषा में? नॉर्मल आपको कोई भी प्रश्न ऐसा हो, संस्कृत में स्वर बताओ नौ, संस्कृत भाषा में स्वर बताओ तो कितने हैं? नौ। बोला सब तेरह कब होगा? तेरह तो जब होगा जब मेरा नहीं होगा। अब देखो प्रश्न की लैंग्वेज क्या है। संस्कृत में या संस्कृत वर्णमालायाम, संस्कृत की वर्णमाला में स्वराहा, बताओ स्वर कितने हैं। अब पहले वाले प्रश्न में इसमें क्या परिवर्तन है तो सुनिएगा। ये भाषा का प्रश्न था पहले वाला कि संस्कृत में स्वर कितने पढ़े गए हैं, यानी कि हमारे त्रिमुनियों ने, हमारे संस्कृत व्याकरण के भगवान पाणिनि ने कितने स्वरों को हमने सिखाने का प्रयास किया है। तो स्वर मूल रूप से हम सामान्य जो पढ़ते हैं सामान्य संख्या में वो नौ है। लेकिन जब आप आठवीं क्लास के बच्चे को या किसी भी प्राथमिक क्लास के बच्चे को संस्कृत सिखा रहे हो और आप वहां किसका प्रयोग किया, मैंने अभी वर्णमाला का प्रयोग किया है कि बेटा जी बताओ वर्णमाला में स्वर कितने हैं। और वर्णमाला का मतलब है वर्णों की माला, जिसमें आपके अधिकतम वर्ण आप पढ़ते चलेंगे। अब आपने स्टार्ट कर दिया कि देखो बेटा वर्णमाला सीख रहे हैं, ए, ए, उ, रे, रे, ए, उ, आई, औ। जैसे ही आप मास्टर और मास्टरनी जिस प्रकार से लिखेंगे ना वर्णमाला को, स्वरों की वर्णमाला को, क्या करेगा पीछे बेटा पंक्ति में एक लड़का चकुटिया भरेगा दूसरे के, ए गुरुजी को तो देख आ, आता ही नहीं है, बोले इसको तो गुरुजी को तो यही पता नहीं कि ए के बाद में आ आता है, ई के बाद में ई आता है, उ के बाद में उ आता है, यही लगेगा। बोले देखो क्या उनको मास्टर है तो बताओ, इसको यही नहीं पता कि इसके के बाद में क्या आता। तो याद रखिएगा जब हम बच्चे को सिखाएंगे ना वर्ण स्वर, तो वहां वर्णमाला में तो भाई ए के बाद में ह्रस्व के साथ दीर्घ भी दिखाना पड़ता है, इसलिए उसको छोड़ नहीं सकते बाप। तो वर्णमाला का मतलब हो गया कि लोक व्यवहार में प्रयुक्त जो आपके स्वर हैं वो कितने हैं। तो ए के साथ किसको लेंगे आप? आ, ए, ओ, रे, री। नहीं लू क्या? चलो इसका पेट मोटा नहीं होता, दीर्घ नहीं होता, ये ह्रस्व ही होता है। तो आपने कितनों के बढ़ा लिए? एक का बड़ा भाई, दो, तीन, चार बड़े भाई बुला लिया आपने। इन चारों के बड़े भाई आ गए, चार बढ़ गए, पहले नौ थे, चार जोड़ दिए, कुल मिलाकर के बताओ कितने हो गए? तेरह। तो मेरे प्यारे साथियों, जब वर्णमाला की बात आए ना तो समझ जाना कि गुरुजी ह्रस्व भी पूछ रहा है और दीर्घ भी पूछ रहा है। ह्रस्व कितने होते हैं? पांच होते हैं। कौन कौन से हैं पांच? तो ए, ई, उ, ए, ई, उ, पांच ही होते हैं ना। कौन कौन है वो पांच? तो पांच इनको आपने मूल स्वर कहा है, ए, ई, उ, री और री। फिर आप सोच रहे हैं गुरुजी आपने भी छोड़ दिया, मैंने छोड़ा नहीं, नीचे ले रहा हूं। दीर्घ ए का क्या लेंगे आप? आ। ई का दीर्घ ई, उ का दीर्घ उ, री का दीर्घ री, री का कभी दीर्घ नहीं होता है। इसके साथ में कौन है? चार वीआईपी लोग हैं, इनका कभी छोटा ही नहीं होता, ये हमेशा बड़े रहते हैं। अब जोड़ के देख लो भले, चार पांच नौ, नौ और चार तेरह। तो वर्णमाला में नॉर्मल प्रश्न आ जाए कि संस्कृत में स्वर नौ, ठीक है, पांच छोटे वाले, चार बड़े वाले। और संस्कृत वर्णमाला में स्वर पूछ लेना तो फिर आप ह्रस्व दीर्घ दोनों को जोड़ करके बताना, चार बड़े भाई और बुला लेना, नौ में चार जुड़ जाएंगे। इस प्रकार से आपके कितने हो जाएंगे यहां, तेरह हो जाएंगे। ठीक है, तो संस्कृत में स्वर है नौ और संस्कृत वर्णमाला में आपके स्वर कितने हैं, इस प्रकार से आपके हो जाएंगे यहां पर तेरह। ठीक है, हो गया। अच्छा ये यहां आ गया क्या, इसको हटा दो भाई, ये लड़की क्या बदतमीज है, इसका भी मन है कि काश मेरा भी कोई बड़ा भाई होता, लेकिन क्या है कि परिवार नियोजन के काम चल रहे होते हैं, भाषा में परिवार नियोजन होता है। बोला पहले तो आदत है कि हम दो हमारे दो, आजकल होता है कि बच्चा एक ही अच्छा, तो बच्चा तो सिर्फ ये एक ही अच्छा है, तो इसका लेखा दीर्घ नहीं होता है, इसको गिने नहीं आप। कितने हो गए, चार चार आठ, आठ पांच तेरह हो गए। आगे बढ़ो, तीसरा सवाल आएगा स्वर का ही, और सुनिएगा। पैंतीसवां सवाल है कि उच्चारण के आधार पर स्वराक्षर नाम कति भेदाः। अच्छा इसमें आया नहीं है, आगे आ गया, इसी को ले लेता हूं पहले मैं, सुनिएगा। तीसरा प्रश्न आगे देखो, पहला प्रश्न है संस्कृत में स्वर नौ, संस्कृत वर्णमाला में स्वर तेरह। अब आपसे प्रश्न कर रहा है कि पाणिनि शिक्षायाम स्वराः, कि बताओ रे भैया पाणिनि शिक्षा में कितने स्वर होते हैं। अब देखिए पाणिनि शिक्षा में कैसे याद करें, रटना नहीं है आपको, नॉर्मल पूछिए तो नौ। ठीक है, अब पाणिनि शिक्षा क्या है? शिक्षा ऐसे ग्रंथ होते हैं जो वर्णों के उच्चारण स्थान, स्वर, वर्ण आदि को पढ़ाती है। और पाणिनि शिक्षा के रचनाकार कौन है, इसमें थोड़ी भ्रांतियां हैं, लेकिन कुछ लोग मानते हैं पाणिनि है, कुछ लोग मानते हैं कि पाणिनि के छोटे भाई हुए थे पिंगल मुनि के नाम से, वो लिखे हैं, जो भी लिखे हो आप छोड़ो। अब पाणिनि शिक्षा के अनुसार हम स्वर पढ़ रहे हैं, सुनना बिल्कुल सीधे शब्दों में पढ़ा रहा हूं मैं आपको। आपने वैसे सामान्य स्वर कितने पढ़े भाई? नौ। अ, ए, उ, री, री, ए, ओ, आई, औ, आई, औ, आई, औ। सामान्य तो आपने स्वर पढ़े हैं नौ, ये आपके सामान्य स्वर होते हैं। अब क्या हुआ कि जब लोक व्यवहार में वर्णमाला में आपने स्वर पढ़ा ना, तो इनकी संख्या आपने बढ़ाकर कर दी तेरह, क्योंकि आपने इसका ह्रस्व दीर्घ, ह्रस्व दीर्घ, ह्रस्व दीर्घ, ह्रस्व दीर्घ कर लिया। तो फिर पूछा पाणिनि शिक्षा में, कहा कि भैया प्लुत वालों से बैर है क्या, उनको भी बुला लो। अब आपसे मैं पूछता हूं कि वास्तव में स्वर कितने प्रकार के होते हैं। अब इसका अगला प्रश्न, उसका उत्तर भी दे रहा हूं, कोई बात नहीं। ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। तो हमने क्या किया, सबको बुला लिया, <clears throat> बोले तेरे खानदान को पूरा बुला ले। इसने कहा कि मेरे घर में एक ह्रस्व अ है, मेरे घर में एक दीर्घ आ है और मेरे घर में एक प्लुत आ है। यानी इसका छोटा भी होता है, मझला भाई भी होता है और बड़ा भाई भी होता है, है ना। तो तीन रूप हो गए इसके, ए, आ, आ। इसी प्रकार से बताओ ई के भी कितने प्रकार होते हैं? तीन। आर मतलब ह्रस्व, डी माना दीर्घ, पी माना प्लुत होता है। ये भी तीन प्रकार का देखा आपने। बोला इसके कितने भेद होते हैं? बोले ये भी तीन प्रकार का होता है, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत, ये भी तीन प्रकार का होता है, है ना। ये इसके तीन भेद, तीन भेद, तीन भेद। यहां जाओ, लृ के भी कितने भेद हैं? ये ह्रस्व भी होता है, दीर्घ भी होता है और प्लुत भी होता है, तीन भेद हैं। अब सुनना, लृ के लिए प्रॉब्लम है, कुछ लोग तो कहते हैं कि इसका केवल ह्रस्व ही होता है और कुछ लोग कहते हैं कि इसका प्लुत भी होता है। जब दो मानोगे ना तब तो ठीक है, ह्रस्व और प्लुत, दीर्घ तो होता ही नहीं है। और कुछ लोग तो इसमें भी लड़ते हैं कि नहीं इसको ह्रस्व ही मानो, प्लुत मत मानो। तो फिर जब दोनों लड़ेंगे, एक ही मानोगे तो इसका एक मानना पड़ेगा। तो दोनों है, दोनों की बात रखी जाती है, दो भी मान लेते हैं, एक भी मान लेते हैं, दो एक दो एक। एक क्या होता है?
इसका कभी छोटा होता ही नहीं है, दीर्घ और प्लुत ही हो सकता है। इसका मतलब ये दो ही प्रकार का होता है, तीन प्रकार का नहीं होता। इसी प्रकार से ये दीर्घ और प्लुत होता है, ये वीआईपी लोग हैं, इनका छोटा कभी होता ही नहीं है। इसी प्रकार से आई के भी क्या होते हैं, दीर्घ रूप और प्लुत रूप ही होते हैं, इनका भी कभी ह्रस्व नहीं होता, ये भी दो प्रकार का ही होता है। और ये वाले भाई साहब भी दो ही प्रकार का होता है, क्योंकि इसका दीर्घ हो सकता है और प्लुत हो सकता है, इसका ह्रस्व और नहीं होता तो नहीं होता। अब जोड़ो, <coughs> तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, इसको छोड़ दें, बारह के बाद में आठ इधर है, बारह दो चौदह, दो सोलह, दो अठारह, दो बीस। अब देखो दो जोड़ोगे ना तब तो टोटल स्वरों की संख्या कितनी आ जाएगी, बाईस। लेकिन कहा कि नहीं, इंद्री को दो मत मानो, एक ही मानो, तब आपकी संख्या कितनी आ जाएगी, इक्कीस। इस प्रकार से पाणिनि शिक्षा में इक्कीस या बाईस स्वर माने गए हैं, इक्कीस या बाईस स्वर माने गए हैं। लेकिन मान लो इस परीक्षा के ऑप्शन में इक्कीस बाईस वाला ये ऑप्शन गायब होता, फिर तो आपका उत्तर वैसे भी कोई नहीं होता। और मान लो फिर इक्कीस बाईस दोनों अलग अलग आ जाते, <clears throat> मान लो ऐसा मान लेता हूं, चलो मानने में क्या जा रहा है कि यहां मान लो ग्यारह की जगह क्या होता, इक्कीस होता, यहां तेरह की जगह कितना होता, बाईस होता, और यहां तेईस होता, और यहां चौबीस होता, फिर आपका उत्तर क्या हो जाता। मतलब कहने का है कि दोनों साथ साथ आ जाए ना, आया हुआ ना दो हज़ार पंद्रह में, तो इक्कीस बाईस, और दोनों अलग अलग आ जाए ना, तब आपका उत्तर पता क्या होगा, इक्कीस उत्तर हो जाएगा, क्योंकि इसको ज्यादातर लोगों ने ह्रस्व ही माना है, प्लुत नहीं माना। तो पाणिनि शिक्षा के अनुसार इक्कीस या बाईस स्वर है, दोनों में आ जाए तो इक्कीस स्वर है। अब आगे चलते हैं स्वरों के भेद में। कहा कि उच्चारण के आधार पर स्वर अक्षराणाम, स्वर जो अक्षर हैं उनके कतिमाना कितने, भेदा मानी भेद हैं। दो प्रकार से स्वरों के भेद होते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, आगे वाले प्रश्न की व्याख्या भी इसी में लेके चल रहा हूं। ये स्वर है, क्या है ये स्वर, और इन स्वरों के हम चर्चा कर रहे हैं भेद, और भेद में क्या होते हैं, दो प्रकार के आधार होते हैं, है ना। हालांकि भेद का उत्तर तो तीन ही आएगा, आप कैसे भी पूछे परीक्षा में कि स्वरों के प्रकार बताओ, भेद बताओ, तो तीन ही आएगा। लेकिन इन भेदों के दो प्रकार के आधार हैं। एक आधार तो क्या है, उच्चारण का आधार है, और एक का आधार क्या है, मात्रा है। बोला उच्चारण का, अब देखो यह प्रश्न क्या पूछा है कि उच्चारण के आधार पर स्वर अक्षरों के भेद बताओ कैसे। तो उच्चारण का आधार का मतलब क्या है, इसका मतलब है कि इसका उच्चारण ऊंचे से किया जाए तब उसको हम क्या बोलेंगे। यदि किसी का उच्चारण ऊंचे से किया जाए, उच्च ही किया जाए, तो ऊंचा उच्चारण करने पर तो उसको क्या कहें, नीचे से उच्चारण किया जाए तो क्या कहें, और दोनों का समाहार कर दिया जाए, ऊंचा नीचा दोनों तरह से लिया जाए तो उसको क्या कहेंगे। अब याद कीजिए मैंने आपको पढ़ाया था बाह्य प्रयत्न और स्वरों के भेद। मैंने प्यारे साथियों वहां आपको पढ़ाया था कि जिसका ऊंचे से उच्चारण किया जाए वो उदात्त कहलाता है, उच्च उदात्त। जिसका नीचे से उच्चारण किया जाए, थोड़ा धीरे पढ़ा जाए, उसका नाम अनुदात्त होता है। और जिसमें उदात्त अनुदात्त दोनों का मिश्रण होता है उस भाई साहब का नाम तो स्वरित होता है। तो इसका मतलब ऊंचा नीचा और दोनों का मिक्स करने पर जी जो उच्चारण के आधार पर स्वर पढ़ रहे हैं आप, बताइए वो भेद भी कितने होंगे आपके, तीन। एक कौन कौन से, उदात्त, अनुदात्त और स्वर। ये प्रश्न भी आपकी REET भर्ती परीक्षा में आ चुका है।
बोला मात्रा के आधार पर भी स्वरों के परिवार हैं, भाग हैं। कैसे? कि जैसे मान लीजिए किसी में एक ही मात्रा है तो वो कुछ कहलाएगा, किसी की दो मात्रा है तो वो कुछ कहलाएगा, और किसी की तीन मात्रा है तो वो भी कुछ कहलाएगा। और भैया जिसकी एक मात्रा है वो कौन है? ह्रस्व है। जिसकी दो मात्रा है वो दीर्घ है, जिसकी तीन मात्रा है वो प्लुत है। ये भी तीन, ये भी तीन। तो स्वरों को वेद कैसे भी पूछे, चाहे ऊंचा नीचा पढ़ने के अनुसार। जैसे आपने वेद के मंत्र सुने होंगे, वहां मंत्रों में क्या होता है, स्वर को ऊंचा नीचा पढ़ा जाता है। इसलिए ये जो तीन है ना, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित, इनको मैंने नाम दिया है वैदिक स्वर, क्योंकि इनका उच्चारण केवल और केवल वेदों में ही किया जाता है और ये लोक व्यवहार में काम आते हैं, हमारी बोलचाल की भाषा में काम आते हैं। मैं और आप जो बातें कर रहे हैं ना इस समय, जब से मैं आया हूं बोले जा रहा हूं ना, ये सारे के सारे क्या है, लौकिक स्वर हैं। हम जब बोलचाल में हमारा ह्रस्व दीर्घ प्लुत से काम होता है। आपने कभी क्या है वेद मंत्रों को सुना हो, ओम गणानाम दा गणपति गण गवा महे गुम, तो ये क्या है कि स्वर का जो ऊंचा नीचा होना है ना, ये वेद के मंत्रों में, इसलिए वैदिक स्वर है, ये तीनों ध्यान रखना। लौकिक स्वर का मतलब है कि जब मैं और आपस में बातचीत करें, पढ़ा रहा हूं मैं आपको, तो मेरा ज्यादा से ज्यादा ह्रस्व दीर्घ का काम ज्यादा हो रहा है, प्लुत का कभी कभी होता है। मैं ऐसे पढ़ा रहा हूं आपको, अब देखो पढ़ लो भैया जी, हो रहा हूं ऊंचा नीचा हो रहा हूं क्या? मतलब ऊंचा नीचा मतलब स्वर में ऊंचा नीचा हो रहा हूं क्या मैं? तो ऐसे बोला आपकी मैंने कि बेटा आजा रोटी खा ले, तेरे पापा को भी ले आना, ऐसा कभी सुना आप? तो लोक व्यवहार में ऊंचा नीचा नहीं होता भाई स्वरों में। यहां तो केवल एक मात्रा ह्रस्व भी बोल देते हैं, है ना, पिताजी का पी छोटा बोल दिया, ता को बड़ा कर दिया, माताजी के दोनों बड़े कर दिए, बाता माता ऐसे कर दिया हमने। तो कहने का मतलब है कि ये लौकिक है और ये वैदिक है। उच्चारण के आधार पर भी तीन ही प्रकार हैं और मात्रा एक दो तीन के आधार पर भी तीन ही प्रकार है, और व्यंजन की आधी मात्रा आगे हम पढ़ेंगे। तो उच्चारण के आधार पर पूछे चाहे मात्रा के आधार पर पूछे, और भैया जी कैसे भी पूछ ले, उत्तर हो जाएगा हमारा तीन। ये लो साहब, हो गया क्या? आगे चलो, अगला प्रश्न है आपका, सही चल रहा है ना भाई? ठीक है, उच्चारण ये हो गया हमारा, पाणिनि शिक्षा में स्वरम पढ़ लिए थे। अगला प्रश्न देखिए, मात्रा, ये लो आ गए देखो, मात्रा के आधार पर बताइए स्वरों के कितने भेद हैं। अब मात्रा का मतलब समझ लीजिएगा, यहां मात्रा से तात्पर्य है, आपसे ये जानना चाहता है कि एक मात्रा वाला कौन है, दो मात्रा वाला कौन है, तीन मात्रा वाला कौन है। तो एक मात्रा वाला कौन है? ह्रस्व है। दो मात्रा वाला कौन है? दीर्घ है। तीन मात्रा वाला कौन है? प्लुत है। संख्या कितनी हो गई? तीन। उत्तर हो गया आपका तीन। आगे की बात समझ में। तो मात्रा के आधार पर भी तीन प्रकार होते हैं और उच्चारण के आधार पर भी तीन ही प्रकार होते हैं। परीक्षा में आया था ह्रस्व दीर्घ प्लुत एक साथ पढ़े और उदात्त अनुदात्त स्वरित को एक साथ पढ़े, बाह्य प्रयत्नों में और इनकी चर्चा हम करने वाले हैं सूत्र के आधार पर।
अब आ जाओ सैंतीसवें प्रश्न के बाद में देखो ये बहुत प्यारा प्रश्न है, <clears throat> सुनिएगा इसको क्या लिखा है कि बताइए मूल स्वर कितने हैं। प्रश्न क्या है आपका कि बताइए मूल स्वर कितने हैं। मूल स्वर का मतलब होता है ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में किसी भी प्रकार के स्वरों की मिलावट नहीं होती है। ये ओरिजिनल है, प्योर है, 24 कैरेट शुद्ध सोना है, है ना। जैसे आपको आ का नाम ले तो आप क्या कहोगे, गुरुजी ए और ए को मिला करके हमने आ बना लिया, आ, आ को मिला करके आ बना लिया। लेकिन मैं आपसे कह दूं कि मुझे एक बात बताइए कि जैसे आपका एक उदाहरण है, आ, मैं लिखता हूं जैसे ए, जैसे मैंने लिखा ई, जैसे मैंने लिखा उ, जैसे मैंने लिखा री और मैंने लिखा है री। फिर मैं आपसे पूछूं कि बता रहे भाई ये किससे मिलकर के बना है। अब कई लोग तो क्या है कि इतने बड़े आर्किटेक्ट हैं, उनको कुछ भी दे दो वो तोड़ फोड़ देते हैं, पोस्टमार्टम करते हैं, चीरफाड़ मार काट धाड़ कर देते हैं, कुछ भी मतलब कुछ भी दे दो आप उनको तो ले मैं कर दियो, ले मारो कहीं कर ले लो। तो उन लोगों का तो भगवान ही मालिक नहीं है, आप सबको पता है। बोले कुछ लोग तो क्या करते हैं, अरे गुरुजी तीन, एक आडो डंडो, एक खड़ो डंडो, एक आडो डंडो बन गयो ना ये लो, है ना रे भाई। लेकिन मैं ये पूछ लूं कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। भाषा में सार्थक इकाइयां होती है, इस तरह से भी नहीं तोड़ना है कि वो बेचारा टूट ही जाए बिल्कुल, है कि नहीं। तो जब हम पूछें कि ए का निर्माण किससे हुआ तो आपको सर ए तो ए ही होता है, इसका तो निर्माण इससे बनाया जाता है, ये किसी से बनता नहीं है। ये जो आपके सामने मैंने पांच स्वर लिखे हैं ना संख्या में, ये पांच किसी के निर्माण योग से नहीं होते हैं, इनका निर्माण स्वतः सिद्ध होता है, इसलिए मौलिक स्वर है, ये मूल है, ये जड़ है, इन्हीं से सब फलता फूलता है पेड़, इसी से आगे दीर्घ बनते हैं, इससे प्लुत बनते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, ह्रस्व स्वर या मूल स्वर कहा जाता है। पकड़ में आ गया ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। <clears throat> इसको थोड़ा सही कर लेना, आप सही समझ लेना, है ना। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से क्या मिस्टेक हो जाती है कई बार, तो यहां पर तो आप आई उ, ई, उ तक रुक गया मैं आकर के, और यहां जो है मैंने क्या लिखा, औ लिखा, इसको आप समझे नहीं तो ध्यान दे, सही है, किस प्रकार से। तो ये तो वीआईपी लोग हमेशा बड़े रहते हैं, ये आपके तीन ही लिखे वो उत्तर नहीं हो सकता, ये आपके पांच ए, ई, उ, री और री, ये कितने हो गए पांच, इनको आप मूल स्वर कहते हैं। बाकी स्वर कौन से हैं वो आगे हम पढ़ रहे हैं। तो मूल स्वर कौन है, ए, ई, उ, री, री। क्यों? क्योंकि इनका निर्माण किसी के योग से नहीं होता, प्योर है, शुद्ध है, देसी है एकदम। आगे देखो <clears throat> उनतीसवां सवाल, ये लो जी भैया जी, <clears throat> उसी व्याख्या का देखो प्रश्न ले लिया मैंने कि लौकिक स्वर कौन से कहे जाते हैं। लौकिक का मतलब लोक व्यवहार में कौन कौन से स्वरों का काम होता है। प्यारे साथियों, मैं अभी अभी आपको बता ही तो रहा था कि जो वेद के मंत्रों में काम आते हैं वो स्वर तो आपके कौन से होते हैं, वैदिक स्वर हैं। वैदिक स्वर इसलिए कहते हैं क्योंकि उनका काम कहाँ किया जाता है, वेद के मंत्रों में किया जाता है। जब वेद के मंत्रों को पढ़ा जाता है तब उदात्त, अनुदात्त और स्वरित होता है, इसलिए वो तीन प्रकार के जो स्वर हैं वो तो वैदिक स्वर हैं, और <clears throat> इनके अलावा जो हम लोक व्यवहार में काम लेते हैं वो हमारे लौकिक स्वर हैं, जिनमें एक स्वर आपका आता है ह्रस्व, एक आता है दीर्घ, एक आता है प्लुत। ये दुनियादारी में बोलचाल की भाषा में काम आते हैं, इसलिए इन स्वरों का नाम लौकिक स्वर होता है। हो गया क्या? तो अब मौलिक स्वर कौन है?
ये भी उत्तर है, ये भी उत्तर है, ये भी उत्तर है। मिल गया आपको? आपका ऑप्शन नंबर कौन सा वाला? द वाला आपका उत्तर हो जाएगा। ये तीनों आपके लौकिक स्वर हैं। अगला प्रश्न देखें। देखिए इसका जवाब सबसे पहले कौन देता है? कमेंट्स नहीं किया ना किसी ने तो मैं यहीं से पत्थर मार के मारूंगा। <clears throat> लो, स्वरों की चर्चा खत्म हो गई ना। <clears throat> थोड़ा थोड़ा मैं वापस आऊंगा भी आप, क्योंकि अभी मैंने दीर्घ स्वर की चर्चा करी नहीं है तो मैं इसके साथ ही व्याख्या में कर दूंगा। <clears throat> अब देखो आपने क्या लिया था, आपने लिया था कि मूल स्वर कितने हो गए, पांच, <clears throat> है ना। इसके साथ मैं इसकी व्याख्या में उसकी जोड़ देता हूं, क्या सुनिएगा। जब पांच मूल स्वर हो गए जिनको आपने अलग अलग प्रकार से बांट लिया है, तो भाई साहब कुछ दीर्घ स्वर भी तो हैं, तो परीक्षा में आ जाता है कि बताइए दीर्घ स्वर कितने हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए आठ। मूल स्वर कितने हैं? पांच, अ ई उ ऋ ऋ। दीर्घ स्वर कितने हैं? आठ। कौन कौन है? तो आपको बताना चाहिए था कि ये है आ, ए, उ, रे और लरी। मैं लिख नहीं सकता, ये भी परीक्षा का सवाल है। किसका दीर्घ नहीं होता? लरी का दीर्घ नहीं होता है। चार तो हमेशा ही बड़े लोग हैं, ये वीआईपी लोग, इसलिए बोलता हूं मैं इनको कि मेरे प्यारे साबतियों, इनका कभी भी रस नहीं होता है। ये कितने होंगे आपके? आठ। इन आठ में से भी क्या होता है, जो दीर्घ स्वर है, दीर्घ इसलिए बोलते हैं कि इनकी दो मात्रा होती है, ए ए आ, ए ए आ, ए उ उ उ, री री री, अ ए ए, अ उ ओ, अ ए आई, अ ओ औ। तो ये हमेशा दो स्वरों के योग से बनता है। याद रखिएगा, इनमें से भी कुछ ऐसे स्वर हैं जिनका निर्माण दो समान स्वरों से नहीं होता है, बल्कि असमान स्वरों से होता है। बोला गुरुजी ऐसे कौन कौन से स्वर हैं, तो आप इसे पता करते हैं। बताओ आ का निर्माण ए प्लस ए, बताइए ई का निर्माण ई प्लस ई, बताइए उ का निर्माण उ प्लस उ, और बताइए री का निर्माण री प्लस री। <clears throat> ये बताओ सब समान स्वरों से बन रहे हैं क्या समान स्वरों से? ये देखो पानी में पानी मिलाया तो पानी कहलाएगा, दूध में दूध मिलाओगे दूध ही कहलाएगा। लेकिन मैं पानी में छाछ मिला दूं या फिर जो हलवा बनाया हो ना आप, आप बरसात के मौसम में, उसमें मैं थोड़े से लाके मिट्टी मिला दूं तो बताओ मिट्टी पलीत हो जाएगा ना। दो अलग अलग पदार्थों के योगों को हम कहते हैं जी मिश्रण। क्या कहते हैं? मिश्रण या संयोग। पढ़े हो ना आप? तो याद रखिएगा कुछ ऐसे भी स्वर होते हैं जो दो अलग अलग स्वरों के मिश्रण से बनते हैं, दो अलग अलग स्वरों के योग से बनते हैं, और ऐसे स्वरों को हम कहते हैं दीर्घ के साथ साथ, दीर्घ तो है ही है लेकिन दीर्घ के साथ साथ उनका नाम मिश्रित या संयुक्त स्वर भी होता है। जैसे क्या भाई, जैसे ए का ए का निर्माण होता है ए प्लस ई से, ये देखो दोनों अलग अलग हैं, विजातीय हैं। इसी प्रकार ओ का निर्माण होता है ए प्लस उ से, विजातीय है। ए का निर्माण होता है ए प्लस ए से, अलग अलग हैं। और ओ का निर्माण होता है जी ए प्लस ओ से, ये देखिए अलग अलग हैं। तो ऐसे स्वर जिनका निर्माण दो अलग अलग स्वरों के योग से होता है उनको संयुक्त स्वर कहते हैं। दो ऐसे स्वर जिनका निर्माण अलग अलग दो प्रकार के मिश्रित मिश्रण से अलग अलग स्वरों के मिश्रण से होता है, इसलिए उनका नाम मिश्रित स्वर होता है। और इनका निर्माण संधि करने से होता है, इसलिए इनको हम संधि स्वर भी कह देते हैं। तो ये तीन नाम इनके अलग से और हो सकते हैं। ये कौन है? संधि स्वर है, क्योंकि दो अलग अलग स्वरों में संधि करने से होता है। ये मिश्रण से होता है, संयुक्त से होता है, तीन तो ये। अच्छा, ये क्या है? संधि स्वर है, संयुक्त स्वर है, मिश्रित स्वर है और साथ में दीर्घ भी है। ये सिर्फ दीर्घ है, लेकिन ये ये नहीं है। तो याद रखना दीर्घ कितने हैं टोटल? आठ। लेकिन इन आठ में से संधि स्वर कितने हैं? चार। मिश्रित स्वर कितने हैं? चार। संयुक्त स्वर कितने हैं? चार। और ये चारों के चारों क्या है? वीआईपी लोग हैं। इनका कभी छोटा होता नहीं, इसलिए मैं हमेशा इनको अलग लिखता हूं। यहां तक तो बात समझ में आ गई आपकी? चलो चलो साहब, अब देखिए यहां जो प्रश्न है ना, ये सीधा है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। प्रश्न आपसे पूछ रहा है, इसको हटा देता हूं मैं। प्रश्न आपसे पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि पाणिनि शिक्षा अनुसार हम व्यंजनानी, यानी पाणिनि शिक्षा के अनुसार व्यंजन कितने हैं। अब व्यंजन सामान्य तैंतीस हम पढ़ते हैं। मुख्य जो आपके व्यंजन वर्ण होते हैं ना, वो कितने होते हैं आपके? तैंतीस होते हैं। लेकिन इस प्रश्न में थोड़ा सा मैंने और ऐड कर लिया। देखिए आप लोग वास्तव में पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो, या फिर काम चलाओ ऐसे तुक्केबाजी कर रहे हो। स्वर भिन्ना वर्णा बताने, यानी अब इसका मतलब हो गया कि स्वर के अलावा जितने भी वर्ण है ना, वो बता दो। अब कुछ लोग तो क्या कर रहे होंगे, गणित लगा रहे होंगे, अच्छा तिरसठ या चौसठ तो पूरे पढ़े ही हमने, उसमें से इक्कीस या बाईस घटा देते हैं, लो बाकी बच्चे सारे व्यंजन बना जाएंगे। इसमें से घटाओगे तो बोले गुरुजी ये लो, तिरसठ मानोगे तो इक्कीस घटा लो, चौसठ मानो तो बाईस घटा लो। इसका मतलब वो सारे के सारे कितने आ गए? बयालीस। और आपने उत्तर भी लगा दिया होगा बयालीस, और मुझे जानकर बड़ी खुशी हुई कि आप बहुत अच्छा सीखे हैं। यही बात है ना भाई। टोटल आपने कितने पढ़े हैं? तिरसठ या चौसठ पढ़े हैं, इक्कीस या बाईस की चर्चा हम कर ही लिए, स्वर है, और स्वरों के अलावा वर्ण कितने हैं तो बयालीस हो जाएंगे। ये तो बात सबके समझ में आ गई ना। अब वो बयालीस वर्ण कैसे कैसे हैं भाई, वो सुनो, हालांकि आगे चर्चा पूरी उसी पे आएगी। वो बयालीस ऐसे मेरे प्यारे साथियों, ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने पर मुख के स्थान आपस में एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, वो क्या कहलाते हैं जी? क्या कहलाते हैं जी? स्पर्श वर्ण कहलाते हैं। ये लो स्पर्श वर्ण हो गए। का से लेकर माता के कितने हैं वो? पच्चीस हैं। ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने पर मुख की प्राणवायु मुख के अंदर ही रहती है, वो आपके क्या कहलाते हैं? अंतस्थ वर्ण कहलाते हैं, जिनको यण भी आप कह देते हो बड़े प्यार से। बताइए कितने हैं वो? चार हैं। ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण करने पर मुख की प्राणवायु बाहर निकलती है, वो तेज तरीके से बूफर साउंड की तरह, डीजे साउंड की तरह, और वो हल्का सा उष्मा का एहसास दिलाती है, जिनको हम शल भी कहते हैं, वो कितने हैं? चार। पच्चीस चार चार को जोड़ लो एक बार, यहां संख्या आपकी कितनी आ गई? तैंतीस। तो तैंतीस तो मुख्य व्यंजन वर्ण है, यही सीखे हो ना। अब इनके अलावा भी पाणिनि शिक्षा में और भी बहुत सारे स्वर के अलावा व्यंजन जिनको हम अयोगवाह कह देते हैं, वो आपके अयोगवाह यहां पढ़े गए हैं। बोला वो कौन कौन अयोगवाह है? गिनती काउंट मत करना, अयोगवाह को अलग से समझाऊंगा मैं। यानी इनके अलावा और भी वर्णों का योग है। बोले वो कौन कौन है? तो यहां ले लेता हूं ऊपर एक बिंदु जिसका नाम तो क्या आता है? अनुस्वार। दो बिंदु जिसका नाम क्या आता है? विसर्ग। क और ख से पहले जो आपके वर्ण आते हैं जिनको आप क्या बोलते हो? जिह्वामूलीय, है ना, जिह्वामूलीय अक्षर आता है क और ख। उसके बाद में प और फ से पहले आता है तो उनका नाम क्या होता है? उपध्मानीय। और जिनका नाम ही बताइए क्या होता है? यम। और एक होता है आपका दुष्पृष्ट, पढ़ेंगे हम सबकी डिटेल आगे सारे प्रश्न के लिए हुए। देखो एक दो, अच्छा ये तो चार है ना, यम कितने होते हैं भाई? चार। तो यम के बाद में है ये यम चार, एक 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 एक, जोड़ लो, एक चार पांच छह सात आठ नौ। इसका मतलब पाणिनि शिक्षा में तैंतीस व्यंजनों के अलावा नौ व्यंजन वर्ण या नौ अलग से वर्ण और पड़ेंगे, वो स्वर तो है नहीं। तैंतीस और नौ जोड़ दो प्यारे साथियों, तैंतीस और नौ कितने हो जाएंगे? बावन, बयालीस होते हैं क्या? तो ये बयालीस होते हैं। तो पाणिनि शिक्षा के अनुसार तैंतीस मुख्य व्यंजन वर्ण, साथ में नौ अन्य वर्ण पढ़े गए हैं जो स्वर नहीं है, वो बयालीस हैं। और इन्हीं बयालीस में जब आप इक्कीस या बाईस को जोड़ देते हो ना, जो स्वर पढ़ चुके हैं आप इक्कीस या बाईस, तब आपके कुल वर्णों की संख्या कितनी हो जाती है? तिरसठ या चौसठ हो जाती है। तो संस्कृत वर्णमाला में स्वर कितने हैं? नौ, सॉरी संस्कृत में स्वर कितने हैं? नौ। संस्कृत वर्णमाला में स्वर कितने हैं? तो तेरह। पाणिनि शिक्षा के अनुसार स्वर कितने हैं? इक्कीस या बाईस। बोला पाणिनि शिक्षा के अनुसार बताइए स्वरों के अलावा कितने वर्ण पढ़ेंगे? तो वो बयालीस है। उन्हीं का पास्टमार्टम या पोस्टमार्टम हम आगे करने वाले हैं। तो बयालीस पर हो गया ना, वो कौन है? तो ये आगे आपका प्रश्न है। अगला अगला स्वरम अनुयोज्यम इति किम। अब इसका अर्थ क्या है? मैंने बताया बहुत अच्छे से पढ़ाया भी आपको कि स्वरम यानी जो स्वर को, अनु यानी पीछे, योज्यम यानी जोड़कर जो आता है, यानी जो अकेला कभी नहीं आता, हमेशा स्वर को अपने साथ लेकर के आता है, ऐसा जो वर्ण है संस्कृत वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में, उसको क्या कहेंगे? बोला स्वर को पीछे जोड़कर आता है। इसका मतलब, इसका मतलब अब सीधा आप समझ जाएंगे, इसका मतलब वो है कि वो बेचारा स्वतंत्र उच्चरित नहीं है, यानी उसका उच्चारण अपने आप से नहीं होता है। जो स्वतंत्र उच्चरित वर्ण नहीं होता है वही आपसे पूछना चाहता है। और उस वर्ण का नाम बताइए क्या होता है भैया जी? उसका नाम होता है व्यंजन वर्ण। बोला साहब इसकी परिभाषा हिंदी में तो क्या पढ़े थे आप? जिसका स्वतंत्र उच्चारण नहीं होता, जिसका स्वर के बिना उच्चारण नहीं होता। तो बोला स्वर को कैसे लेके आएगा? तो साथ लेकर आएगा। अब साथ भी दो प्रकार से हो सकता है, वो आगे भी साथ ला सकता था, पीछे भी ला सकता था। तो यहां क्या लिखा है कि हमेशा व्यंजन स्वर को साथ लेकर आएगा, लेकिन लेकर हमेशा पीछे आएगा। कहेगा मैं आगे रहता हूं तो पीछे रहे। बोले कैसे? देखना, जिसका स्वतंत्र उच्चारण नहीं होता वो व्यंजन वर्ण ये वाला ऐसा का। अब मैं इसमें मिलाना चाहता हूं स्वर, मैंने कहा ऐसे भी तो मिला सकते हैं। बोला नहीं ऐसे नहीं मिला सकते, ऐसे भी तो मिला सकते हैं। भाई आपको मिलाना है, जैसे आपने पानी का गिलास उसमें दूध डाला, बाद में पहले पानी डाला दूध, बात तो एक ही मिल तो गया, या पहले दूध था फिर बाद में पानी डाला, बोला मिलाना है कैसे मिला दो। तो एक हमारे जैसे मूर्ख आदमी ने, जो मुझे से बिल्कुल पागल आदमी था, उसने क्या किया, पहले ए रखा फिर क्या रखा और कह दिया जी क्या बन गया। अब बताओ क्या वास्तव में क्या बनेगा क्या ऐसा करने पर? समझ गए ना आप तो बुद्धिजीवी लोग हैं। जब इसको मिलाऊंगा तो वास्तव में ये का नहीं बनेगा भाई, ए तो आगे है उसके बाद में ये तो फिर भी बेचारा लटकता रह जाएगा। और यदि इस स्थिति में मिलाऊंगा तो क्या में ए मिल करके फिर आपका अक्षर क्या बन जाएगा, क। तो सही मिलाना ऊपर वाला है कि नीचे वाला है? कमेंट्स करके बताइए आप मुझे जल्दी से, मैं आपके इंतजार में, आपके जवाब के इंतजार में हूं। <laughs> करो, मैं, मैं भूल गया मैं भाई, मुझे नहीं आ रहा, क्या करें, ऊपर वाला सही है कि नीचे वाला सही है?
हाँ ऊपर वाला सही है, गलत है क्या? तो ये गलत है। और ये सही है क्या? बोले ये सही है। तो व्यंजन की परिभाषा कैसे पढ़ रहे हैं हम कि हमेशा स्वर को लेकर आएगा, लेकिन हमेशा स्वर को कहां लेकर आएगा? पीछे। अरे हमारे राजस्थानी कल्चर में और हिंदुस्तान में एक परंपरा है, आपने देखा होगा कन्या की शादी करने के बाद में कन्या के साथ में एक और व्यक्ति भेजा जाता है, जिसको अलग अलग राजस्थानी अंचलों में और देश के अलग अलग अंचलों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। हम ढूंढाड़ के लोग उनको गेलड़ बोलते हैं, जो गेले गेले गेल गेल जाती है, मतलब साथ साथ जाती है, उसको गेलड़ बोल देते हैं। और मैं पढ़ाते समय कई सारे लोगों के अनुभव से जाना मैं कि कहीं कहीं उसको ओलिंदी भी बोल देते हैं, ओलिंदी। अब वो बताओ लिंक थोड़ी करती है वो भाई, पत्नी तो पत्नी रहेगी, वो तो पति के साथ साथ रहेगी, और वो बेचारी पीछे पीछे चलती रहती है बिना बात, इधर गई उधर गई, किधर चला मैं किधर चला, और वो पत्नी के पीछे पीछे, यानी वो जो वधु है उसके पीछे पीछे जाती रहती है। अच्छा जाती एक बार ही है, क्योंकि बार बार जाए तो पत्नी कह देगी अब क्या जान लेगी हमारी, बताइए क्या करना चाहती है, बोले अब रह जा चुपचाप कर। तो वो जो ले जाती है वो हमेशा पीछे पीछे चलता है पत्नी की, देखा ना आपने। <clears throat> और कई तो क्या है कि जैसे अजीब से लोग होते हैं, पत्नी के साथ भी जाएगी वधु, ब्याह तो उसका हो रहा है, चलो ये तो समझ में आता है जिसका ब्याह हो रहा है ना वो तो घमंड में चूर है, वो तो नशे में है, किसी को दौलत मिली है, किसी को पत्नी मिली है, किसी को पतीला मिला है, किसी को क्या मिला है। लेकिन वो जो ओलिंदी है, गेलड़ है ना, वो उसका अलग ही मिजाज है। उसको लगता है कि पूरा राष्ट्र का राष्ट्रपति शासन ही मेरे हाथ में आ गया है। उससे बात करते हैं लोग बाग तो अनुभव है, है ना, आप लोग बताते रहते हैं कि साहब ऐसा ऐसा अनुभव रहता है, तो उसका टसन देखो आप, हिटलर से कम नहीं, मुसोलिनी से कम नहीं है, है कि नहीं? तो यहां भी टसन कम नहीं है स्वर का, बूझ हो रही है भाई उसकी। तो ये कहां आएगा? हमेशा व्यंजन तो आएगा, लेकिन व्यंजन आगे आएगा और उसके बाद में स्वर आता है। इसलिए इसकी परिभाषा संस्कृत में लिखी है अन्वक भवती थी व्यंजनम या स्वरम अनुयोज्यम, स्वर को अनु यानी पीछे, योज्यम यानी जोड़ के आता है। अब आप समझ गए होंगे जो स्वर को पीछे जोड़कर आता है वो कौन है? आपका व्यंजन है। ये तो बिल्कुल ही उत्तर नहीं होगा, उत्तर छाड़ दूं मैं आपका, उत्तर क्या हो गया इसमें? स। अब थोड़ी देर के लिए आ जाओ, ये ये क्या है याद रखिएगा, विसर्ग की परिभाषा आगे हम पढ़ेंगे, जो स्वर के पीछे आने वाली दो बिंदु है, तो ये स्वर को पीछे जोड़कर नहीं आती, ये स्वर को हमेशा आगे जोड़कर आती है। नंबर दो, अनुस्वार, ये भी हमेशा स्वर के साथ आएगी लेकिन स्वर को पीछे जोड़कर नहीं आएगी, स्वर को हमेशा आगे जोड़कर आने वाली जो एक बिंदु ना उसको हम क्या कहते हैं? अनुस्वार। तो स्वर तो हो ही नहीं सकता, ये भी स्वर को लेकर आती है, ये भी स्वर को लेकर आती है, ये भी स्वर को लेकर आता है, लेकिन ये दोनों तो स्वर को आगे आगे बोले तू आगे आगे चाल, मैं पाछे पाछे चाल सुन, तो ये तो इनके ऊपर आश्रित है। और ये कहता है कि देख यार मैं भी तो कुछ हूं ना, मैं भी तो कुछ हूं ना, बोले तू साथ तो चल लेकिन मेरे पीछे पीछे रहना। तो स्वर का अनुसरण करने वाला जिसका बिना स्वर के उच्चारण नहीं होता उसका नाम व्यंजन होता है। अनुस्वार और विसर्ग भी स्वर के साथ ही लेकर आती है, लेकिन ये हमेशा स्वर को आगे लेकर आती है, पीछे नहीं लेकर आती है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बयालीस हमारा।
चलिए प्रश्न संख्या बयालीस है, उसमें हम यहां से करते हैं। लिखा है कह अर्धमात्रिका। देखिए मात्राओं को व्याकरण शास्त्र में चार प्रकार से पढ़ा गया। उत्तर ढूंढो जल्दी से बता दिया करो मुझे, फटाक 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 फटाक। अर्ध का मतलब आधा, मात्रिका मतलब मात्रा वाला। तो ये जो मात्राएं हैं ना हमारे व्याकरण शास्त्र में, वर्णविचार में, वो हम चार प्रकार से सीखते हैं। कैसे? एक मात्रा मतलब चार प्रकार कौन कौन से हैं वो मैं बता रहा हूं आपको। जैसे सबसे पहले कुछ ऐसे वर्ण हैं जिनकी आधी मात्रा ही होती है, है ना। कुछ वर्ण ऐसे हैं जिनकी एक मात्रा होती है, कुछ वर्ण ऐसे हैं जिनकी दो मात्रा होती है, कुछ वर्ण ऐसे हैं जिनकी तीन मात्रा है, ऐसा वहां लिखा है। और इसी वर्गीकरण में आगे जो मैं लिखने जा रहा हूं उसको ध्यान सुनिएगा। ये जो एक दो तीन मात्रा है ना, ये तो किसके खाते में जाती है हमेशा? स्वरों के खाते में। मैं कह दूं ना कि मेरी एक मात्रा है, इसका मतलब मैं कोई ना कोई स्वर हूं। मेरी दो मात्रा है, इसका मतलब मैं कोई ना कोई स्वर हूं। डेढ़, ढाई, पौने तीन, सवा दो, ऐसा तो कहीं होता भी नहीं है। आधी जरूर होती है। और ये आधी जो मात्रा है ना, वो पता है किसके खाते में जाती है? व्यंजन के खाते में जाती है। जैसे उदाहरण के लिए मान लो मैंने कहा अ, ये स्वतंत्र है, ये सबसे स्वर की निम्नतम इकाई मानी जाती है, इसकी एक मात्रा मानी जाती है। जब ए और ए को मिला देंगे तो ए और ए मिलकर के डबल पावर हो जाएगा ना, ए की भी एक मात्रा, ए की भी एक मात्रा, तो इसकी कितनी मात्रा मानी जाएगी? दो मात्रा। और यदि आप मान लीजिए इसमें तीन मिला दें, ए ए ए, तो तीन मात्रा का सिंबल प्लुत का ये लगा दिया जाता है, इसको हम प्लुत कह देते हैं। ये ह्रस्व दीर्घ प्लुत का मामला जो हम पढ़े भी हैं। व्यंजन क्या होता है? अर्धमात्रिक होता है, इसलिए इसको प्योर जो व्यंजन होता है उसको ऐसे लिखा जाता है। ये जो चिन्ह आप देख रहे हैं ना, ये हलंत का चिन्ह है। इसका मतलब पता है क्या होता है? इसका मतलब है यहां इस समय जो आप देख रहे हो ना, वो स्वर रहित प्योर व्यंजन वर्ण है आपका, टोटली चॉइस करेक्ट शुद्ध व्यंजन वर्ण है ये। जैसे मान लो मैंने लिख दिया क, इसका मतलब इसमें भी व्यंजन भी है और स्वर भी है। जैसे मैं इसको ऐसे लिखूंगा, इसका मतलब ये प्योर व्यंजन वर्ण, इसकी आधी मात्रा गिनी जाती है। इसलिए कई बार ऐसा नहीं होता लिखे, अरे लिख भाई आधा क लिख, आधा क, तो क्यों कहते हैं? क्योंकि उसकी मात्रा ही आधी होती है। ठीक है, उत्तर मिला कौन अर्धमात्रिक है? तो उत्तर हो जाएगा आपका कि अर्धमात्रिक कौन है आपका? बोले भाई साहब अर्धमात्रिक का नाम है व्यंजन। तो उत्तर हो गया ब। ये क्या है? अयोगवाह है। अयोगवाह में अलग अलग चीजें आती है, सीखेंगे हम। स्वर कौन है? पूर्ण मात्रिक है। स्वर की एक मात्रा, दो मात्रा, तीन मात्रा में से कोई भी हो सकती है, क्योंकि वो स्वर दीर्घ और प्लुत के नाम से होता है। तियालीसवां आपका प्रश्न है जिसका नाम है मुख्य व्यंजन वर्ण कितने होते हैं। अच्छा प्रश्न है। यदि आप मुख्य नहीं लगाता ना तो भी काम चल जाता। हम यहां लिख देते केवल में कि बताइए व्यंजन वर्ण कितने हैं, और यहां लिखा है मुख्य, इसका मतलब है प्रश्न आगे दो प्रकार से और पूछा जाएगा आपको। मुख्य व्यंजन वर्ण का मतलब होता है दोस्तों, जैसे हिंदी में भी आप पढ़ते होंगे, मुख्य का मतलब होता है मुख्य ही होता है, फिर अयोग भाग को निकाल दो सबको। यानी हम चर्चा कर रहे हैं किसकी? व्यंजन की। व्यंजन कौन है? जो स्वर को साथ लेकर आता है, आगे के पीछे बोला पीछे। इसमें जो मुख्य व्यंजन वर्ण है ना, वो आपके स्पर्श, अंतस्थ और ऊष्म, इनको जोड़ दो बस। बताइए कौन कौन है?
स्पर्श बताओ कौन कौन है? कहां से लेकर क ख ग घ च च ज ज ट ट ड ड त द द प प प म, ये तो आपके 25 कौन हो गए? स्पर्श हो गए। अंतस्थ कौन है? या वारला, ये चार आपके ये हो गए। और उष्म कौन है? स स स ह, ये आपके चार हो गए। टोटल कर लीजिए, टोटल संख्या कितनी आ जाएगी? 33। इसके अलावा अनुस्वार, विसर्ग, जिह्वामूली, उपध्मानी, यम और दुष्प्रसरण यम, ये सब क्या है? अयुग्वाह, अलग से पढ़े गए। तो मुख्य व्यंजन वर्ण यदि आपसे पूछता है तो उनकी संख्या आपको कितनी बतानी है भैया जी? 33 बतानी है। इसके बाद की चर्चा हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं। कल 43 से थोड़ा बढ़ाएंगे हम, 80 तक पहुंचने का प्रयास करेंगे। टोटल 95 प्रश्न है। कुछ भी समझो आप, कैसा भी लग रहा होगा आपको, लग रहा होगा सर कुछ ज्यादा ही बोल रहे हैं या कुछ कुछ भी बोलेंगे मैं तो बोलूंगा ज्यादा, कर भी कह सकते हो आप, पता नहीं कितनी दूर मुझसे बैठे हैं तो मेरा कुछ बिगाड़ भी नहीं सकते। मेरा मन है मैं तो बोलूंगा यहां से, बस आप अपना काम करते रहो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाइव जोड़ो। आज और संख्या आप लोगों ने बढ़ाई है, इसी तरह बढ़ाते रहें। जब आपकी ये हो जाएगी ना और जब परीक्षा में आप बैठोगे ना तो मेरी गारंटी, आप सोच के देखो एक बार आप, जब इतना डिटेल में हम हर टॉपिक को पढ़ेंगे आगे, स्वर संधि को भी ऐसे ही पढ़ते हैं, ये सब ऑफलाइन में होता है सब हमारे, अब हम इसको ऑनलाइन लेकर आ रहे हैं। तो जब एक एक चीज आपको इतनी देर माता खा खा के, माता खा खा के जबरदस्ती आपके कानों से ठूस रहा हूं मैं, तो निश्चित रूप से फिर हमारा प्रश्न गलत होगा भी नहीं। हाँ ठीक है, जहां आपको सीधा लगता होगा ना कि ये तो सीधा है, ये तो हमको ही आता है, तो वहां हो सकता है आपको लगे भाई ठीक है, आप तो जानने वाले जानकार लोग हैं, ज्ञानी लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग हैं, विज्ञ हैं, विशेषज्ञ हैं, लेकिन जो प्रश्न आपके लिए नया है वहां तो आपको ध्यान देना ही पड़ता है। तो हो सकता है कि आपको आ रहा हो, आपके साथी को नहीं आ रहा हो। ज्यादा से ज्यादा जुड़े, जल्दी से 1000 लोग लाइव करें। मैं वादा करता हूं आपसे कि 1000 होते ही Online Class लेकर आऊंगा और ऐसा तड़का लगाएंगे ना कि दुनिया देखेगी, पढ़ाने वाले को पता चलेगा कि वास्तव में पढ़ाया कैसे जाता है, है ना। आप तो पढ़ने वाले हैं, लेकिन जो पढ़ाने वाले लोग हैं ना, उनको भी पढ़ाना दिखाएंगे हम लोग कि कितना गजब तरीके से पढ़ा सकते हैं। संस्कृत के प्रति जो डर है ना, लोग पढ़ाते क्या क्लास में गलती कर जाते हैं, आते बोले परीक्षा में फेल हो जाएगा, संस्कृत पढ़ ले, संस्कृत समझ में नहीं आती, ऐसे ही समझ रहे क्या तुम, हम लोग ऐसे नहीं पढ़े, हम लोग पता नहीं कैसे कैसे पढ़े हैं, भगवान जाने वो लोग कैसे कैसे पढ़े हैं। तो उन लोगों ने भी आता है कि डरा देते हैं हम लोग, कहाँ दिक्कत आती है बताइए, सब चर्चाएं हम करें हैं, हम हमें नहीं लग रहा, मुझे तो नहीं लग रहा कि कहीं आपको समस्याएं आ रही होंगी। वही सारी बातें आपकी और अपनी है, जो क्लास में बातें होती है वो आपकी टेस्ट में बातें हो रही है, तो कोई कठिन भाषा नहीं है। कठिन तो क्या है कि उसको हम बना देते हैं पढ़ने और पढ़ाने के तरीकों से। अब तक समझ में आ रहा है, सब आएगा। कल प्रयास करेंगे थोड़ा और करने का, क्योंकि मेरी क्या प्रॉब्लम है कि मैं जब बोलता हूं तो फिर मैं बोलने लगी जाता हूं। आगे क्लास के लिए फिर हम मिलेंगे, प्रिपेयर रहिएगा अधिक से अधिक। आज मैं देखा हूं, कल और कोशिश करते हैं कि हम लोग और आगे जुड़े और कोशिश करो कि हमारी संख्या जो है 1000 लोगों तक जाए। वादा करता हूं ऐसा संस्कृत पढ़ा के जाऊंगा, जिंदगी भर सपनों में संस्कृत आएगी। रात को बड़बड़ाते रहोगे ऐसे, पढ़ने शिक्षा वर्णों की संख्या, और घर वाले सोचेंगे पता नहीं थोड़ी थोड़ी क्या हो गया। लेकिन यदि घर वाले थोड़ा बहुत समझ रहे होंगे ना आपको कि ये तो संस्कृत बड़बड़ा रही है, ये तो संस्कृत बड़बड़ा रहा है, तो घर वाले खुश हो जाएंगे।
गारंटी के साथ कि भैया अब की बार तो छोरा छोरी नौकरी लगेगा, मास्टर मास्टर नहीं बनेगा, क्योंकि संस्कृत सपनों में आने लगी है और संस्कृत सपनों में आएगी, बशर्ते आप जुड़े रहो मेरे साथ। वादा है मेरा, अब तक हुआ तो ऐसा होगा। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान, जय तु संस्कृतम, जय तु भारतम। धन्यवाद आप सभी का। अच्छा पढ़े, अच्छा सीखे, स्वस्थ रहे, अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूं आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छे प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम।